इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा आप आप नहीं हैं उस मुलक का नाम चाइना है और इस चीन ने पैंटालीस साल के बाद भारत और चीन की सरद पर हमारे बीस सिपाईों को मार दिया और उनकी मौत उनकी शहादत राइगा जाने देरी हकूमत जिस मुकाम पर इनको मारा गया था उस मुकाम पर आज भारत की फाज पी पी फूर पी पी एक तक हम पिट्रोलिंग नहीं कर सकते आज अरुना चल परदेश में चीन भारत के लेसी में चीन ने गाउं को बसा दिया ये सरकार चीन से लबजी तौर पर इस बात का इतजाज करने की ताख़त नहीं रख सकती कि आपने भारत के लेसी के अंदर एक गाउं को बना दिया नकुला सिकम में चीन घुसरा है आखिर क्या डर है उस हकूमत को और खास तोर से वजीर आजम को कि वो चीन का नाम लेने से डरते हैं भई मुल्क की सालिमियत का मसला है मुल्क की जमीन पर चीन खब्जा करते जा रहा है और भारत के वजीर आजम चीन का नाम नहीं लेते मैं उम्मीद करता हूँ कि जब वजीर आजम अपना रिपलाई देंगे तो वो हम्मत दिखाएंगे और चीन का नाम लेकर कहेंगे कि चीन यहाँ पर इन जगाओं पर गुसा हुआ है सर चीन आज भी अपना इंफरस्रेक्टर बढ़ा रहा है वहाँ पर फौच को बढ़ा रहा है मैं सरकार से जानना चाहता हूँ कि जब बरफ पिगल जाएगी दुबारा चीन हमला करेगा भारत की फौच पर तो आप इसके लिए क्या तैयारी कर रहे है और सर मैं यह तकरीर इसलिए भी कर रहा हूँ क्योंके मैं एक आंदोलन जीवी हूँ मैं एक आंदोलन जीवी हूँ मुझे इसका फखर है इसलिए मैं खुलके बोर रहा हूँ अलपास चाप कर किसी से डर कर बोलना मेरी फितलत में नहीं है अफसोस तो इस बात का होता है सर के जिस जगा पर जिस जगाँ पर हमको इंफरास्ट्रक्टर बनाना था हमने टिक्री पर बना दिया जिस जगाँ पर हमको वो इंफरास्ट्रक्टर बनाना था हमने सिंगूर में बना दिया जो इंफरास्ट्रक्टर की जरुवत थी हमने गाजीकूर पर बना दिया और उनाचल पर्देश में नहीं बनाया आखिर हो क्या रहा है क्या किसान से जो बरताओ किया जा रहा है वो ऐसा लग रहा है कि वो चीन की फौज बनी भी है और जो चीन की फौज से बरताओ किया जाना था आप किसानों से कर रहे हैं तो मैं इस हकूमत से जानना चाहता हूँ कि इंफरास्रक्टर और ये किसानों से क्यों जलुम किया जा रहा है। सर यहां पर यह तीनों खानून को लेना पड़ेगा वापिस आपको आपकी अना को थोड़ा मिटाना पड़ेगा और तीनों खानून को वापिस लेना पड़ेगा सर यहाँ पर मेरे को साहर लुद्यानी का एक शेर याद आ रहा है मैं साहर लुद्यानी के साथ माज़त के साथ उस शेर में तर्मीम करके कहना चाहूंगा कि जो मौजूदा हालात पर कि साहर लुद्यानी का शेर को थोड़ तब्दील करके कि चीन पर करम किसानों पर सितम रहने दे थोड़ा सा भरम ऐ जाने वफा ये जलुम ना कर ये साहर लुद्यानी ने कहा था हाँ आप से पूछ के करेंगे क्या आप तो टुटे शायर है ना शायर ही आती आपको ना जौख है ना कुछ है बोले जाते हैं क्या बोलते हैं आपको ही मालूम बहराल सर ये जो किसानों का खानून इसमें क्या काला है काला इसमें ये है कि इस हाउस को अग्री कल्चर स्टेट सबजेक्ट है और और कहा लिखा है समभीदान में एंट्री फूर्टीन एंट्री ट्विंटी एट शेडूल सेवन में और ये फेडरलिजम के खिलाफ है केशाननदा भारती खाफ तोर पर कहता है कि फेडरलिजम बेसे स्ट्रक्चर है तो ये सबसे बड़ा काला है और सर ये पूरा किसानों का इडिटेशन से क्या बात मालूम हुई कि सरकार को इस लोगसभा की अजमत इसकी खूबसूरती की कोई इनके पास हैसित नहीं है सरकार इस एवान से डरती नहीं है सरकार किस से डरती है जब लोग रोट पर निकल कर आते है तो मोडी जी की नीन हराम हो जाती है तो वोही आप पैगाम दे रहे है कि लोग रोट पर निकले तो सरकार कहती है कि हम देड़ साल तक खानून को मुल्टवी कर देंगे अरे आप कैसा बोलते क्या इस आईवान की तोहिन नहीं है कि आप यहां पर खानून अपनी ताखत की बुनियात पर बनाते हैं और इस लोग सवा की अजमत को निस्तनाबूद कर देते हैं तो ये बात आपने पैगाम दी कि जब लोग रोट पर निकल कर आते हैं आप डरते हैं आप बनाओ सी डबले के रूल्स इंशालला हम दुबारा रोट पर निकलेंगे पूरे भारत में उसके खलाब इतिजाज होगा सर तीसरी बात सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास ये भी जूट है, क्यों जूट है बाबरी मस्जिद के डेमॉलिशन का केस आता है जज्जमेंट आता है और केस में कहा जाता है कि किसी ने नहीं तोड़ा अगर सरकार उस जज्जमेंट के खलाफ अपील क्यों नहीं करती अपील क्यों नहीं करती एक क्रिमिनल एक्स सुप्रीम कोट ने का डेमॉलिशन ओब बाबरी मस्जिद को आप हुकुमत में है आप अपील इसले नहीं कर रहे क्योंकि आप अपने लोगों को पैगाम देना चाहते है क्या पैगाम देना चाहते कि बिटा काशी मतूरा में भी तोड़ दो हम तुमारे साथ है अपील नहीं करना चाहते बाबरी मस्जिद डेमॉलिशन केस को क्या आप इसले नहीं करना चाहते क्या आप जालिमों को जेल में नहीं भी जाना चाहते जिन्हों ने छे डिसंबर का बाबरी मस्जिद को चाहिए आपकी खामुशी इस बात का इखरार है क्या आप तशद्द पसंद है आप जवर के नाम पर आपके पास खानून की बाला जस्ती का कोई रोल नहीं है सर चौता पॉइंट अंदोलन जीवी परसाइट सर जमूरियत की बखा के लिए संबीधान की बखा के लिए अंदोलन करना जरूरी है और वजीर आजम या कोई बरसर एक्तदार जमाद के लोग अगर अंदोलन जीवी परसाइट का लवज इस्तमाल करेंगे तो मैं याद दिलना चाहता हूं उससर आपके जरीए से इस हकूमत को के हिटलर ने जर्मनी में यहूदियों के खिलाफ इनको कौकरोजिस का तर्माइट्स का उसके बाद 20 उसके बाद 20 मिलियन आप आप देखते हैं के 2 मिलियन से ज्यादा यहूदियों को ग्यास के चमबर में डाला गया इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करने से क्या आप भारत में वही जर्मनी की तारीख को दोना चाहते हैं और सर आप सुन लीजिए जी सर तोड़ा बहुत क्या सर बोलते से मैं हाँ सर जी सर आप आगे ना सर आप प्रोटेक्शन है मुझे अब तो कुल फिकर की बात नहीं और खुल के बोल सकते हैं सर आप आगे सर स्पीकर आगे हैं सर अब तो क्या है सर आप हमारे लिए हैं सर यहाँ पर आंदोलन जी भी आंदोलन नहीं करना अरे किसी शायर ने अच्छा कहा था जिसमे ना हो इंखलाब मौत है वा जिन्दगी रूह उम्म की हयात कश्मे कश है इंखलाब सर अब फॉरंड पालिसी पे आजाईए किसी इना मीना डिका ने टूइट किया आपने परेशान हो गए इना मीना डिका ने टूइट किया आप खड़े हो गए अरे क्यों सी फॉरंड पालिसी आपकी बहरत के अतराफ में जितने पडोसी है चीन हमला किया कौन साइट पडोसी है जो चीन के खिलाफ बोलता है बताईए कोई नहीं बोलता मूँ नहीं खोलता स्री लंका में आप पोर्ट बना रहे हैं किसके साथ जपान के साथ किसको काम मिल रहा था आपके नूरे नजर को आपके नूरे नजर को आपके चहीते नूरे नजर को स्री लंका ने कहा हम भारत को नहीं बनाएं देंगे टर्मिनल पोर्ट यहां पर आप बताएए फॉरंट पालिसी सर नेपाल का वजीर आज़ासम कहिता है कि भारत से तालुकात उस वक्त तक बहाल नहीं होंगे जब तक कि भारत नेपाल की जमीन वापिस नहीं करता कहां सो रहे हैं सर आप परोस में पर एवडियाई का मतलब आप समझाता हूं है एवडियाई का मतलब यह है कि पांच फेवररी को ब्रैट शर्मन जो अमेरिका के रेपरेंटिटे उनके पास भारत के अमेरिका के सफीर गए तो ब्रैट शर्मन ने ट्वीट करकर का कि भारत सरकार को इंटरनेट खोलना चाहिए भारत सरकार को peaceful protest करना चाहिए कौन होता है ब्रैट शेर्मन जो भारत को सिखाए ये FDI है और भारत सरकार का डिप्लोमेट एंबसिडर बैट कर उनका लेक्शर सुनता है और उसके बाद क्या होता तीन दिन के बाद आप कश्मीर में इंटरनेट खोल देते हैं ये आप FDI कर रहे हैं हम नहीं कर रहे हैं अच्छा बात कश्मीर की आई कौन एंटियाज कौन है अबरार कौन है इबरार इनको शोपियान में एंकाउंटर पर मार दिया गया प्रूव हो गया और ब्रिगेडियर आरा सेक्टर का जिसने इनको टर्रिस कहे कर मारा उसको आवाड देती हैं सर इन मरने वाले कश्मीरियों के लिए कौन रोएगा क्या वजिर आजम रोएंगे क्या कोई रोएगा अच्छा सर एक और बात एक और बात सर हाँ ये कह सर एक और बात बात आई कि शादी के घर में घुसा होता है अरे एक कौन सी शादी की बारात है कि अठारा लाग करोड टैक्स मिलता है और छिट्थीस लाग कोड़े सरकार खरचती है क्या शादी कर रहे हैं वह वह माने वाखे में आपके एकनॉमिक पॉलिसी को सलाम कि अठारा लाग कोड़ टैक्स मिलते है चेट्थीस लाग आप लोग शादी में खरचते है मुबारक हो आपको बड़ी शादी का अच्छा सर दिली का लॉइन ओरडर एक साल में तीन बड़े दंगे हो गए एडवोकेट्स पॉलिस उसके बाद CAA का राइट होए पचास से जायद उसमें लोग मारे गए बीस से जायद मसाजित को नुकसा ने जला दिया गया सर्कार जिम्मेदार नहीं है का यह सरकार जिम्मेदार नहीं है आपकी सरकार है आपको हम मिनिس्टर आप रोक भी पा रहे आपकी कमजोरी और आपकी नाजानी की वज़े से आप में दूर अंदेशी नहीं है आप उसको लाओ कर रहे और फैजान के खातिल कौन है क्यों ने पकड़ा फैजान के खातिल को आपने अब तक जिन बचों को रोट पर मारा जा रहा था जनगन मन बोला जा रहा था एक ताप तक नहीं पकड़े आप अच्छा सर आखिर में मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि इसमें एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्स ग्यारा में से बीस बैकवर्ड डिस्ट्रिक्स डिती आयों के सीमान चल में कटियार पूर्णिया रर्या है सर पूर्णिया का एरपोर्ट सिविल टर्मिनल का काम क्यों नहीं होता सर अब आजाएए सर माइनरोटीज पर तीन स्कॉलर्शिप्स की में मैं पकार रहा हूँ मुतालबा कर रहा हूँ के डिमांड डिवन्ट करो सरकार ने दो हजार बीस हकीस में तीन स्कॉलर्शिप्स के लिए दो हजार दो सो पैंसट कोड का इलान किया कितने पैसे आपने दिये सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास 436 कोड पी किसको जुट बना रहे हैं आप पढ़िया आप लोग अच्छा सर, उसके बाद आप देखिए कितने लोगों को स्कॉलर्शिप, कितने माइनर्टी स्कॉलर्शिप्स नहीं मिली 42 लाक 36,000 माइनर्टी स्कॉलर्शिप्स नहीं मिली और सबसे ज्यादा इलिटरेशी मुसलमानों किये, लेडिस किये आप भूलते नहीं है इसलिए सर में आखिर में आपके जरीय से आपके जरीय से हकूमत से अपील कर रहा हूँ के आंदोलन होगा नाइनसाफी के खिलाब आवाज उठेगी सम्विधान को बचाया जाएगा नरेंदर मोडी भारत के वजीर आज़ा में जिल्ली सल्तनत के बादशा या जहाँ पना नहीं है जिल्ले लाही का दौर खतम हो चुका है जहाँ पना का दौर खतम हो चुका है मोडी के आखों में आके डाल कर उनकी गल्तियों को बोला जाएगा इसलिए शायर ने कहा था कि जो चुप रहेगी जमाने खंजर लहू पुकारेगा अस्थी का बहुत बहुत शुक्रिया स्थ स्री सी थमास जी